नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल में हर कोशिश में सायद सफलता ना मिल पाए लेकिन हर सफलता का कारण कोशिश ही होती है नमस्कार दोस्तो रादे रादे स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल में दोस्तो हम आपका बहुत-बहुत स्वागत करते हैं आज हम बात करने जा रहे हैं आपके राशी फल के बारे में आज के दिन यानि के 18 जुलाई दिन सों बर कैसा रहने वाला है आपको आने वाले समय में किन-किन चीजों से साथधान रहना होगा और आपको आने वाले समय में कौन-कौन सी बड़ी-बड़ी खुशका प्रियम बिलने वाली है तो दोस्तो आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि आज आपका पारवारिक जीवन कैसा रहेगा आपका बिजनिस वापार कैसा चलेगा और आपका प्रेम संबंद कैसा रहेगा और साती साथ आपका स्वास्त कैसा रहेगा तो दोस्तो आज हम इस वीडियो में आज का संपून राशी फल बताएंगे अगर दोस्तो आप भी अपनी राशी जानना चाते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए दोस्तो आप सोंबार है महादेव महराज का दिन है दोस्तो कमेंट बॉक्स में सची श्रद्दा से हर हर महादेव जरू लिखना दोस्तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करके डोटिफिकेशन बेल को और पर्स रेट कर रहे है अब बात कर लेते हैं दोस्तो आज के पांच जांग की आज का पांच जांग है 18 जुलाई 2022 दिन सोंबार आज के तीती है पंच मी आज का नक्षत्र है पोद्र भाद्र पनक्षत्र पक्षल रहा है कृष्ण पक्ष दोस्तो आज सूरे देवुदे होंगे सुभा पाच बच कर 34 मिनिट पर सूरे देवस्त होंगे शाम साथ बच कर 13 मिनिट पर दोस्तों आज का शुब समय है सुबह 8 बच कर 19 मिनट से सुबह 11 बच कर 14 मिनट तक अगर दोस्तों कोई शुब काम करना है तो इसी समय करें आपके लिए शुब रहेगा और साथी साथ आज का अशुप समय है दोपैर बारा बच कर पचपन मिनट से दोपैर एक बच कर उननचास मिनट तक रहेगा दोस्तो आज आज आपका लखी नंबर है चार और लखी कलर है नीला अब बात कर ले दें दोस्तों आपके लिए आज के सुविचार के बारे में दोस्तों आज का सुविचार है इन तीन हालतों में होता है जान का खत्रा ऐसी परिस्थिती में तुरंद आप भाग लिख ले जी हाँ दोस्तों सवर प्रत्थम है हिंसक दोस्तो उपद्रों में भीड बेकाबू हो जाती है कभी भी हमला कर सकती है जैसे ही वो वहां से जान बचा कर भागने में ही समझदारी होती है ऐसी जगा जादा देर तक टिकने पर जान का खत्रा तो होता ही है साथी कानूनी कारवाई में भी फस सकते हैं नबर दो की बात करते हैं बदला दोस्तो हमारा दुश्मन हम पर हमला कर दे तो वहां से फौरण ही भागने में ही आपकी भलाई होती है क्योंकि बिना रण नीती के आप उसका सामना नहीं कर पाएंगे ऐसे समय में शत्रू पूरी तयारी के साथ आता है इसलिए जान बचेगी तो आप उसे दोबारा मुकाबला कर पाएंगे नबर तीन अर्थव्यवस्ता दोस्तो जहां की अर्थव्यवस्ता चर मरा गई हो बहां से निकल जाने में ही भलाई होती है ऐसी जगा पर जादे दिन तक रुखने से खुद के साथ में भी परिवार को भी नुकसान हो सकता है तो दोस्तो आज का ग्यान अगर आपको पसंद आया हो और कुछ नया सीखने को मिला हो तो एक लाइक जरूर कर दीजे अब बात कर लेते हैं दोस्तो आज के आपके राशी फल के बारे में कैसा रहेगा आपका अचके दिन आईए जान लेते हैं तो दोस्तो बच्चों के साथ खेलना बहुती अच्छा और बहुती सुकून देने वाला अनुवब रहेगा इसके उपरान दोस्तो अगर आप लोन लेने वाले थे और काफी दिनों से इस काम में लगे थे तो आज के दिन में आपको लोन मिर सकता है घर को सजाने में और सवारने के लिए भी आज आप अपने खाली समय का सदिप्योग करेंगे इसके लिए आप परिवार से सरहाना पाएंगे एवं आपकी प्रिये का भी आयस्तिरता बरताब आज रुमैंस को बिगाड सकता है इसके साथी दोस्तों आज आपने जो नई जानकारी हासिल करने के लिए समय निकालता वे आपको अपने प्रतिस्पंदियों पर पड़ब दिलाएगी आज ऐसी कई सारी चीज़े होने वाली हैं जिनकी तरफ आप तुरंद गौर करने की आवशकता होगी आपकी बीती जिन्दगी का कोई इलाज कोई आपके जीवन साथी को उदास कर सकता है साथी दोस्तों हम आपको बता दें कि अपनी मैनत और आलोकिक शक्ति का सही प्रेयोग करके आप धन और बहुत एक सुरक्षा के मामले में भी सम्रिद्ध होंगे दोस्तों दिन चर्या में बदलाव करके आप अपने कर्तवे का भली भाती से पालन कर सकते हैं दोस्तों धन संबंदी जो किम से बचे क्योंकि दिर्णलेला आपके लिए हानी कारक भी हो सकता है आप नकारात्मक मैसूस कर सकते हैं किन्तु याद रखना चाहिए कि दुखबीर जीवन का एक भाग है स्वैम को सईद इशा की तरफ आपको ले जाने के लिए कोशिश करनी चाहिए दोस्तो अभी आपका महत्वर नहीं समझ पा रही है इसलिए आपको दोस्तो अब उन्हें अपनी पूजा और विचारों से प्रभाबित करना होगा पॉजिटिव सोचें अच्छी संभावनाओं के बाहरे में भी जान लें और उन्हें वास्तिविक्ता में परिवर्तित भी कर लें दोस्तो दुश्मेन या फिर विवा आपकी चिंता का कारण बन भी सकता है लेकिन आपकी लव लाइफ आपको निराज बिलकुल भी नहीं होने देगी प्यार के इन पलों से आपको ऐसा लगने वाला है जैसे कि आप साथवे आसमान पर पहुँच गए हैं महमानत का फल मिलेगा किन्तु किसी विश्वस्निय विक्ती से धोका भी आपको मिल सकता है कुछ पाने की चाहा और आत्मे विश्वास से आप दुनिया को जीत सकते हैं बस आपको अपने होनर का सही और सही जगा पर इस्तमाल करना होगा दोस्तो आप दोनों दूसरे से द्रंट संकल्प और बुद्धी का सम्मान करते हैं आपकी योजना आपके जीवन साथी को अभी भी पसंद नहीं है किन्तु जल्द ही वे आप पर विश्वास करने लगेंगे आज का मंतर यही है दोस्तो कि आशा वादी बने साथी दोस्तो बीदी लाप की सूजना से आपको और आपके प्रिये जनों को खुशी मिल सकती है इसे ये भावरा सकती है कि सब अच्छा होने वाला है आप खुश मिसाज और आकरशक हैं नए लोगों से मिले इसलिए आपको नए अफसर मिलेंगे जो अंतिता आपके लिए काफी फायदे का सौधा होंगे आप परिवार या फिर घर की बनावट में कोई बदलाव लाने के बारे में सोच भी सकते हैं अब बात कर लेते हैं दोस्तों आपके लव लाइफ के बारे में आज का प्रेम जीवन आपका प्रेम जीवन कैसा रहने वाला ये जान लेते हैं दोस्तों ये समय हलके फुलके मरोरंजन के लिए है आज का दिन प्रेम और अपने साथी के साथ में मज़ा करने के लिए अतियुत्तम है हाला कि दोस्तों आपकी चिंताओं का आंति नहीं होगा परंतु ये खुशनुमा पल आपको थोड़ी देर के लिए आपको परिशानी से दूर भी ले जाएंगे क्योंकि आप इस समय को खुशी से बिताएंगे तो दोस्तों ये था आपका आज का राशी फल दोस्तों आशा करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो कर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाईएगा ताकि आने वाली नौलेजिवल वीडियो आपको सबसे पहले मिले तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई और अंदे तक चुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों कमेंट बॉक्स में सची श्रत दवाब से ओम नमस्शिवाय जरूर लिखेगा